विश्वो विहार मा गणी वख़ शब्द चर्चा आप्पामा आवे छे। गोत्र एटले शू आप्प्रश्णा आजकाल गणाने थाई छे। गोत्र शब्द चर्चा नो विश्वाई बनी रहे छे। त्यारे गोत्र एटले शू एजानवु जरूरी बनी रहे छे। प्राचीन समयमा रुषियो गायोने पाडता अने तेनो उचेर करी तेनो संरक्षन अने संवर्धन करता हता। रुषियो गायोना समुहने जिया राखता हता तेने गोत्र कहवामा आवतु हतु। आपने जिने वाडो कहिये चे। गवहु त्रायन ते इती गोत्रम जिया गायोनु रक्षन करवामा आवे चे। ते गोत्र। गुजराती मा गोतर जेनी बै व्याख्या आपी शकरे। एक गोतर नपुसकलिंग गोत्र कूल अने बै संगो वत्ता त्रुण कठोलनी शिंगोना फोत्रा अने पानड़ानो भुक्को। इतले के ढोरनु खान प्राचिन भारतिय परंपरा अनुसार हिंदु धर्मनी प्रत्यक जाती ना गोत्र होय छे। आ गोत्रनु नामकरण प्रारंभमा कोई ने कोई रुशी ना नाम पर्थी थतु हतु। केटला गोत्रन नाम, कूल देवी नाम पर्थी पन प्रचलित थाया छे। सामान्य रिते गोत्रमा वन्षपरंपरा जोडायली होय छे। संस्कुरुत व्याकरणना पितासमा महर्शी पानी नीना अष्ट्याध्याई मा एक सुत्र छे। अपात्यम पवत्र प्रभूर्ती गोत्रम। गोत्र शब्दनो अर्थ दिक्राना दिक्रा साथे आवनारू संतान। महाभारतना शांती परवमा आवता एक शलोक मुझब। एवखते चार गोत्र हता। अंगिरा, कश्यप, वशिष्ट अने भ्रुगु, समय जता, जमदगनी, अत्री, विश्वामित्र अने अगच्या रुषीनु नाम जोडाता कुल आठ गोत्र थाया। जैन मतमा पन सात गोत्रों उल्लेक छे। आठ रुष्यों नाम साथे जोडायेला आठ गोत्रों उप्रांत जे ते जातियों न इतिहास अने कुल देवियों नाम जोडाता नाना मोटा 115 गोत्रों अस्तित्वमा आव्या। जाति व्यवस्था कडक थता गोत्रणों महत्व वदि गय। ते वखते शुद्रों ने बाद करता बाकीना तमाम पोताना नाम साथे गोत्र जोडता हता। दिमे दिमे शुद्रोय पन पोताना नाम साथे गोत्र जोडवानू शरू कर्यू। शुद्रो जे परिवार के व्यक्तिनी दिर्ग कार सुधी सेवा करता, तेनू नाम जोड़ी देता हता। एक आलमा शत्रिय के वैशिय यगन वखते पोताना पुरोहितोना गोत्रना नामनु उच्चारन करता हता, आथी दरेक सवर्णना गोत्रोना नाम तेना पुरोहितोना गोत्र नाम पर्थी प्रचलित थाया, गोत्र बै प्रकारना छे, मात्रुवन्षिय औने पित्रुवन्ष जो के समाज मां पुरुष्ट तत्ता प्रचलित होवा थी पित्रु वन्शिय गोत्रो विशेश अने मुख्य रूपे प्रचलित छे। आ साथे एपन उल्लेख निया छे के गोत्र कोई आदी पुरुष्ट नामेज चाले एवु जरूरी न थी। गणी जन जातियों मां विशिष्ट चिन्हो द्वारा पण गोत्रो नक्की थाये छे। जे वनस्पती थी माडी ने पशु पक्षीन पण होई शके छे। जेमके सीह, मकर, सूरिय, माचली, पीपडो वगेरे। गोत्र ना नामनी खबर न होई तो कश्यप कही देवानों चाल चे। कारण के कश्यप रुषिये घणा लगनों करया हता। तेथी तेमना संतानों पन घणा हता। आ संतानों कश्यप साथे जोडायला हता। वली दरेक ब्राम्मन साथे आटली बाबतों जोडवी जरूरी मानवा मावी छे। अटक, गोत्र, प्रवर, शाखा, कुलुदेवी, गणपती, यक्ष, शीव भैरव अने शर्म। मनुना नवमा पुत्र, नरिश्यंतनी दस्मी पेढ़ी मा अगनी वेश्य उत्पन्न थयो। ब्राम्मनोंनु अगनी वेश्यायन गोत्र, एमना थी जालियो। क्षत्रिय मनुना चोथा पुत्र, द्रश्टीनो पुत्र, नाभाग, पुताना कर्मना कारणे वेश्य थाई गयो। पन, एज नाम्थी नाभागनी बारमी पेढ़ी मा उत्पन्न थायेल, मरूत, फरी पाछास, चक्रवर्ती राजा, क्षत्रिय थाई गयो। आ रिते क्षत्रियो ना ब्राम्बन तथा वैश्य बनवाना उदाहरण श्रीमत भागवत पुराण मा जुवा मले चे। अतरे उल्लेख निया चे के गोत्र पहला आवियू, अने पची थी कर्मानुसार वर्णव्यवस्था प्रचलित बनी। आज कारणे बधा गोत्र बधी जाती साथे वर्णमा होय चे। कवशिक ब्राम्बन पण चे अने ख्षत्रिय पण चे। कश्यप गोत्र ब्राम्बन अने राजपूत बन्ने मा चे। अने पचात जाती मा पण चे। वशिष्ठ गोत्र ब्राम्बन अने दलीत मा पण चे। दलीतो, राजपूतो अने जातो मा अनेक गोत्र चे। सीहल गोत्रिय ख्षत्रिय वाणिया बन्ने मा चे। राणा, तमवर, गहलोत, गोत्रिय जातो मा जोवा मले चे। तेम राजपूतो मा पण चे। राठी, गोत्रिय जात अने वाणिया बन्ने मा होई शके चे। आपने आगळ जोयू तेम। जैनों मां साथ गोत्र छे, ते मुझब आठ कर्मों छे, ग्ण्यानावरणिया, दर्शनावरणिया, वेदनिया, मोहनिया, आयुष्य, नाम, गोत्र अने अंतराये 63 शलाका पुरुष, अने उत्तर पुराण जिवा अनेक प्राचीन ग्रन्थो मां, महाविर्स्वामी ना पुर्व जन्मन उल्लेक छे, संस्कार चक्रमा जीव अनन्त जन्मले चे, तिर्थंकरोना जन्मकालनी गणना त्यार्थी थाये चे, जेर्थी तेओ सम्यक कत्व के ति गोत्र नी आवश्यक्ता लगना वखते घणू खरीने होई छे। सगोत्रिया लगनोंने त्याज्य मानवामा आव्या छे। जो के एक गोत्र ना वरकन्यानु लगना करवामा आवे तो संतानों विक्रुत थता जोवा मले छे। आजनू विग्ण्यान पण नजीक ना कूळ के लोहीना संबंदे जोडायली व्यक्तिओना लगनती थता संतानों विक्रुत अने मंद वुद्धिना थाये छे। कहे छे, भाई बहननों संबंध निर्मण रहे छे, विग्ण्यान अने धर्मनों समन्वै थाये छे, गणेश पुराण मुझब शिव पार्वतीना लगनव खते नारत जी कहे छे, शिव जीने गोत्रनी कोई जरूर नथी, तेव अजन्मा अरूप निराकार छे, जीव शिव पनी जाए, तो तेने गोत्रनी जरूर रहती न थी, कालिंदी परिख